सब्सक्राइब कीजिए महेश टेक्निकल चानल को प्रेस कीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो गाइज आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप किस तरह से अपने किसी भी इंड्रॉइट फोन पर नेविगेशन कीज को यानि सौफ्वेर कीज को सौफ्ट कीज को किस तरह से एनिबल कर सकते हैं अगर आपके फोन में हाडवेर कीज जो हैं वो आपके खराब हो चुके हैं और ठीक से काम नहीं करती तो आप अपने फोन में नेविगेशन कीज को यूज कर सकते हैं या फिर सौफ्ट कीज को भी अपने फोन में यूज कर सकते हैं तो देखते हैं कि किस तरह से इनेबल करना है किसी भी Android फोन में तो चलिए देखते हैं सबसे पहले तो गाइद आपको Google Play Store पर जाना है यहां पर आपको सिंपली सर्च करना है सिंपल कन्त्रोल तो इसाप्लिकेशन की लिंक में आपको डिस्रिप्शन में ते-दयारे आप वहां से भी दाउन्रोड कर सकते हैं तो यह ए Sel सिंप्ली से open कीजिए open करने के बाद से next करना है यह guide आपको बता रहा है कि कैसे use करना है और कुछ permissions आएंगी तो उन्हें allow कर देना है और इसे enable कर देना है करने के बाद यह application को समय लेगी तो थोड़ा वेट कर लेते हैं और इसे भी हम सिंप्ली यहां से okay कर देते हैं तो आपकी application यहां पर आ चुकिए और आप अगर नीचे की तरफ देखेंगे तो यहां पर red color में option दिखेगा तो उसे आप क्विक करेंगे तो आपकी navigation keys जो है वह on screen navigation keys तो आपको simply यहां पर customization option मील जाते हैं तो आप bottom में देख लीजिए यहां पर आपकी size width height वगरे यहां से एक्जस कर सकते हैं तो मैं इसे default कर देता हूं यहां पर click करके default पर कर देता हूं default ही यह अच्छी होती है उसके बाद गाइज आप अगर आपको left का options होगा तो आप अपने screen के left में भी इसे enable कर सकते हैं तो मैं इसे बन कर देता हूं क्योंकि मुझे left की जरूरत नहीं है तो यह गायब हो जाएगा यहां से चला जाएगा इसके बाद आप राइट में भी enable कर सकते हैं तो left right bottom आप तीन तीनों जगह पे enable कर सकते हैं अगर आप चाहें तो तो गाइज यहां पर इतनी सारे सेटिंग से आपर कर सकते हैं और थर्ड जो यह most important है वह यह है कि आप यहां पर आपकी जो navigation की style है वह यहां से change कर सकते हैं देख सकते हैं यहां पर बहुत सारा icons आपको यहां पर देखने को मिल जाते हैं तो जो जो भी आप चाहें उसे टिक करके apply कर दीजिए और आप आप अगर नीचे की तरफ देखेंगे तो यहां पर एक pink color में भी आपको यहां पर बहुत सारे navigation की दिखाए देंगे तो यह actually premium version है free नहीं है तो अगर आपको free चाहिए तो उस पर click किजिए watch पर click करना है इसके बाद आप एक advertisement देखेंगे तो आपकी जो navigation की है वह buy हो जाए यह हर एक की perfect काम करती है कोई भी लाग आपको यहां पर देखने को नहीं मिलता है तो इस application का यूज करके आप ने android phone में navigation keys को enable कर सकते हैं किसी भी android phone में enable कर सकते हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक किजिए और किजिए सब्सक्राइब किजिए हमा झाल